क्या आपने कभी सोचा है कि किसी अपरादी को फासी की सजा सुनाने के बाद आखिर उसे फासी कैसे दी जाती है और जल्लात किस तरह उस व्यक्ति को फासी देता है जब भी हमारे देश में किसी को फासी की सजा दी गई है वो चर्चा में रही है भारत में किसी जगन या आधूरी मानी जाता फासी का फंदा फासी देने का समय समय औरका विश्येश ध्यान रखा जाता है। सबसे बड़ी भूमी का होती है जलाद की जिस अपरादी को फासी दी जाती है उसके आखरी वक्त में उसके साथ जलाद ही खड़ा होता है वही फासी देने से पहले जलाद दोशी के कानों में कुछ बोलता है और उसके बाद चमुत्रे से जुड़ा लीवर खीज देता है की प्रक्रिया का पालन करना ज़रूरी होता है डेट वारेंड जारी होने के बाद केदी को बताया जाता है कि उसे फासी होने वाली है जेल सुपरीडेंट प्रशाशन को भी डेट वारेंड की जानकरी देते हैं अगर केदी की जेल में फासी की विवस्ता नहीं है तो उसे डे गाट कैईदी को फासी होनी है उसे पूरा दिन मोत का इंतजार नहीं करना पड़ता परीह जनों को अंतिम संसकार के लिए पुरा दिन मिल जाता है फासी वाले दिन सुबह सुबह सुप्रिडेंटेंट की निगरानी में गाट कैदी को फासी कक्ष मिलाते हैं फासी के वक्त जलात के अलावा तीन अधिकारी जेल सुप्रिडेंटेंट मेडिकल अफसर और मजिस्ट्रेट मौजूद रहते हैं सुप्रिडेंटेंट फासी से पहले आखरी च्छा पूछी जाती है जिसमें परिवार से मिलना अच्छा खाना खाना या कोई और ख्वाईश जो भी केदी अपनी जिन्दगी खतम होने से पहले पूरी करना चाहता हूँ जिस अपरादी को फासी दी जाती है उसके आखरी वक्त में जल्लाद ही उसके साथ होता है सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल का जल्लाद का ही है फासी देने से पहले जल्लाद केदी के कानों में अपने काम को लेकर माफी नमा जैसा कुछ बोलता है बता दे कि फासी के दोरान जल्लाद चबुत्रे से जुड़ा लीवर खीषता है इस लीवर को खीषने से पहले व अपरादी के कान में और भी कुछ कहता है जल्लाद अपरादी से आगे कहता है कि हम क्या कर सकते हैं हम हुकम के गुलाम है इतना कहकर जल्लाद फासी का फंदा खीज देता है आखरी वक्त में जल्लाद केदी के कान में कहता है कि मैं अपने फर्स के आगे मजबूर हूं मैं पैरों के नीचे से चब उत्रे से जुड़ा लीवर खीज देता है।